हाय दोस्तों, बात करते हैं जुकाम के बाद जब कान भारी है उसको कैसे ठीक करें और कैसे आगे उससे बचाव। दोस्तों बहुत बार आपने देखा होगा, जैसे पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि क्यों हमारा जुकाम लगने के बाद कान भारी होते हैं और कान में क्या क्या इफेक्ट आते हैं। दोस्तों जैसे ही हमें क्या है जुकाम के बाद जब हमें लगता है कि हमारे कान के अंदर सुनाई कम दे रहा है, कान के अंदर पेन हो रहा है या बहुत बार कान लीक कर गया, तो सबसे पहले तो हमें उस हमारे सिम्टम्स के अकॉर्डिंग हमें कुछ लाइफस्टाइल में मॉडिफिकेशन लेना है, कुछ मेडिफिकेशन मेडिकेशंस की नीड है। लाइफस्टाइल में मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है दोस्तों। हमें ठंडी चीज़ें, चिल्ड चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक, फ्रिज का पानी, कोल्ड बेवरेज, ये सब हमें बंद करना है। क्या हमें लेना है? हमें जो है वो गर्म चाय ले सकते हैं, कॉफ़ी ले सकते हैं, सूप ले सकते हैं। ठंडी चीज़ें ना लेके गर्म चीज़ें हमें लेना चाहिए। इसके अलावा जब हम नहाएं तो रुई को नारियल या सरसों के तेल में डुबो के निचोड़ के कान में डांट लगाना चाहिए, पानी नहीं जाने देना चाहिए। एंड दोस्तों आपको अगर माइल्ड सिम्टम्स हैं तो जो हमारी ओट्रिविन आती है वो नोज में दो दो ड्रॉप डाल लेनी चाहिए सुबह शाम। दोस्तों आपको लगता है कि मेरे को दो या तीन दिन हो गए रिलीफ नहीं है, हमें तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। वहाँ पे दोस्तों हम एक ऑडियोमेट्री और एक इम्पेडेंस टिम्पेनोमेट्री करते हैं, उसके माध्यम से हमें ये पता लग जाता है कि हमारे ear ड्रम जो है उसके पीछे कितना फ्लूइड है, उसके अंदर कितना निगेटिव स्पेस है, हमें कितनी दवाइयों की ज़रूरत है या उस फ्लूइड को निकालने की भी ज़रूरत है। सो दोस्तों उससे फिर जो है आगे उसका मेडिकल मैनेजमेंट के लिए कुछ एंटीबायोटिक्स, कुछ माइल्ड स्टेरॉइड्स, कुछ डिकंजेस्टेंट टैबलेट्स ये दी जाती हैं, जिससे वो इन्फ्लामेशन और कंजेशन ठीक हो, जिससे हमें तुरंत इमीडिएट रिलीफ हो। बहुत बार दोस्तों कई बार फ्लूइड बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है तो उसको एक छोटा चीरा लगा के निकाला भी जाता है, जिसको हम मारिंगोटोमी और ग्रोमेट इंसर्शन बोलते हैं। जैसे हमारे बर्न हो जाता है और बर्न होने के बाद वो फफोला हो जाता है, उसमें छोटा इंसिजन लगा के उस फ्लूइड को निकाल दिया जाता है। सो ये जो चीज़ है उससे उसको ठीक किया जाता है। आगे क्या सावधानी हमें बरती जाए कि ऐसा हमारा जुकाम से कान इफेक्ट नहीं हो। दोस्तों जो सेंसिटिव पर्सन है उनको थोड़ा सा खाने पीने का ध्यान रखना चाहिए। एंड आपको जो है एलर्जी रहती है तो आपको एलर्जी की एक गोली हमें बराबर लेनी चाहिए। एंड बहुत ज़्यादा चिल्ड चीज़ें, ये सब चीज़ें हमें अवॉइड करनी चाहिए, जिससे इस टाइप की प्रॉब्लम हमें नहीं हो। Thank you.